सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। कैसे हैं दोस्तों? मैं हूं Jas from Sam and Jas hair and makeup academy Mumbai. दोस्तों आज फिर आप लोगों के लिए एक और नया मेकओवर, कमाल का मेकओवर लेकर के आया हूं।
चलिए शुरू करते हैं आज एक और नया कलर, एक और नया मेकओवर शुरू करते हैं आज। जैसे कि आप लोग बाल देख सकते हैं हमारे क्लाइंट के, अगर आप हेयर देखेंगे तो वेरी फाइन है, लो डेंसिटी है, बहुत कम बाल हैं इनके। और शुरू करने से पहले आप लोग को पता है ट्रॉली सेटिंग, ट्रॉली सेटिंग हमेशा कलर के साथ। कलर आप लोग देख सकते हो seven stroke four seven, twelve stroke zero और जीरो स्ट्रोक डबल थ्री, इसके बारे में अभी बात करते हैं। और ब्लॉन्डर भी हम लोग यूज करने वाले हैं। यहाँ पे developer, bowls, brushes, cutting sheet black. आप लोग को पता है कभी भी केमिकल करते हैं, कलर करते हैं, स्ट्रेटनिंग करते हैं, कैरेटिन करते हैं, एनीथिंग ब्लैक कटिंग शीट। और साथ में अगर आप कटिंग शीट के नीचे देखेंगे तो केप भी है और वेइंग स्केल भी आप लोगों को नजर आया। वेइंग स्केल पे हम लोग बिल्कुल नाप के ही प्रॉपर मेजर करके ही कलर को मिक्स करने वाले हैं, which is important. चलिए शुरू करते हैं। ट्वेल्व स्ट्रोक जीरो वेला का कलर है, हाई लिफ्टेड कलर है और यहाँ पे जीरो स्ट्रोक डबल थ्री इसी में मिक्स किया है। ये है आपका reflection, zero stroke double three is a reflection. Forty volume से करेंगे, रेशियो होगा वन is to to. इसके अंदर हम लोगों ने जो कलर मिक्स किया है zero stroke double three twelve stroke zero में, ये हम लोग ने किया है। अगर मैं पूरी ट्यूब की बात करूं तो दो ग्राम फुल ट्यूब अगर हम लोग लेते हैं, लेकिन यहाँ पे मुझे थोड़ा सा गोल्ड का रिफ्लेक्शन ज्यादा देना है, इसलिए जीरो स्ट्रोक डबल थ्री। और दूसरा कलर सेवन स्ट्रोक फोर सेवन, यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा, अगर मैं फोर सेवन की बात करूं, four is red and seven is brown, तो यहाँ पे थोड़ा सा चॉकलेट का एक फील आएगा, हल्का सा ब्राउन का फील आता है टेक्निकली, हल्का सा रेडिश टिंट उसमें आएगा। सेवन स्ट्रोक फोर सेवन बहुत ही प्यारा कलर है, रेड फैमिली में आता है, मिक्स विद द ब्राउन. तो अभी हमारे दोनों कलर्स मिक्स हो चुके हैं। और ये भी हम लोग ने किया है seven stroke four seven forty volume से, जिसका रेशियो है वन is to one. लिख लो आप लोग, seven stroke four seven forty volume से हम लोग ने रेशियो लिया है one is to one. Twelve stroke zero उसका रेशियो है वन is to to, और उसमें जीरो स्ट्रोक डबल थ्री जो हम लोग ने मिक्स किया था वो हम लोग ने टू ग्राम्स के हिसाब से पूरी ट्यूब का, लेकिन उसका मिक्सिंग रेशियो फोर्टी वॉल्यूम से वन इज टू टू था। ये लोग साथ साथ आप लोग लिखते रहो ताकि आप लोगों को याद रहे। यहाँ पे सबसे पहले सेक्शंस, कभी भी काम शुरू करते हैं आप लोगों को पता है हमेशा first we have to work with the sections. Diagonal section है, डायगोनल बैक सेक्शन। कलर से काम कर रहे हैं तो आगे से शुरू करेंगे हमेशा फ्रॉम द फ्रंट, क्योंकि I am working with the colour. तो हम लोग आगे से शुरू कर रहे हैं। सबसे पहला कलर हम लोग ने लिया है ट्वेल्व की सीरीज का, जो हम लोग ने क्रिएट किया है ट्वेल्व स्ट्रोक डबल थ्री। ओके, यहाँ पे हम लोग बालयाज टेक्निक पे काम करने वाले हैं और आप लोग देख सकते हैं हल्का सा आगे एक ऐसा लगेगा जैसे आपने हाईलाइट किया है और नीचे पूरे बालों पे हम लोग ने कलर किया है। इसमें थोड़ा सा ज्यादा कलर करना है। देखिए मैं हमेशा एक बात बोलता हूं आप लोगों को, इसको ना थोड़ा समझना आप लोग बहुत ज़रूरी है। कभी भी आप लोग के पास फाइन हेयर आते हैं, स्पेशली इस तरीके के जैसे आज हमारे क्लाइंट के हैं, इन बालों के ऊपर ना कलर थोड़ा ज़्यादा करो, लाइट करो। अगर ये थोड़े से डार्क बाल रहेंगे, फाइन बाल हैं, डेंसिटी कम है, अगर ये बाल आपके कम हैं तो इनको ना पूरा लाइट कर दो कलर को। जब आप इसको लाइट करोगे ना तो थोड़ा सा ज़्यादा नज़र आएगा। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, इसको ना समझो अच्छी से, गौर से समझना है इस बात को। देखो, कोई अगर बहुत मोटा है और अगर वो लाइट कलर के कपड़े पहनता है तो वो और ज़्यादा मोटा नज़र आता है, राइट। और अगर कोई फैट है और वो डार्क कलर के कपड़े पहनता है, जैसे कि ब्लैक कलर या डार्क कलर के कपड़े पहनता है, तो वो थोड़ा सा थिन नज़र आता है। समझ में आ रहा है? Same thing with the hair. अगर आपके बाल बहुत हाई डेंसिटी के हैं तो अगर आप उसमें बहुत ज़्यादा कलर करोगे तो वो और भी ज़्यादा नज़र आना शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर आपके बाल कम हैं, स्पेशली जैसे आज हमारे मॉडल के हैं, अगर आप बहुत कम बाल हैं, ये स्पेशली आप लोगों के लिए इसलिए किया है ताकि अगर आपके पास कोई क्लाइंट आए तो आप उससे ना बात कर सको। यहाँ पे इसलिए हम लोग दो शेड्स दे रहे हैं, एक सेवन का मतलब हमारा सेवन नंबर हो गया मीडियम ब्लॉन्ड हम लोग का कलर, और जैसे मैंने आप लोग को बताया रिफ्लेक्शन जो है फोर स्ट्रोक फोर सेवन है, four is red and seven is brown. तो इसका एक मिक्सचर आएगा which looks amazing, बहुत प्यारा कलर आता है, बहुत नेचुरल कलर आता है। Clients they like it a lot. अगर आपको क्लाइंट को करना है किसी को तो आप ये ग्लोबल भी कर सकते हो। तो टेक्निकली अगर मैं आज बात करूं तो मैं इनका ग्लोबल ही कर रहा हूं, लेकिन ऊपर की साइड में थोड़े से स्ट्रीक्स आपको नजर आएंगे, ऐसे लगेगा जैसे हाईलाइटिंग किया है, लेकिन this is more of the global. तो मैं इसको ग्लोबल कलर ही बोलूंगा कि हम लोग ग्लोबल कलर कर रहे हैं, खाली ऊपर की साइड में हम लोग थोड़ा सा पेंटिंग कर रहे हैं। This is just little painting we are doing it. Sections जो हम लोग ले रहे हैं डायगोनल बैक सेक्शंस ले रहे हैं, और इसमें अगर आप लोग देखोगे तो मैं कोई भी सेक्शन छोड़ नहीं रहा। I am taking all the hair, all the hair. जैसे मैंने आपको बताया मैं ग्लोबली करने वाला हूँ, ऊपर से खाली एक आपका हाईलाइट का फील आ जाए, बस उसी हिसाब से I am taking it, otherwise all over the hair I am taking it, क्योंकि बाल बहुत पतले हैं और यहाँ पे सिर्फ हम लोग का ये मेन एक ये है कि अगर इन बालों को आप थोड़ा लाइट कर दोगे तो बाल थोड़े ज़्यादा नज़र आएंगे। अगर आप हमारे मॉडल की पर्सनैलिटी देखोगे थोड़ी सी चबी है, she is little chubby, face उनका थोड़ा पतला है, छोटा है, लेकिन बॉडी काफ़ी चबी है, उस हिसाब से उनके बाल काफ़ी कम नज़र आते हैं। अभी आप लोग फ्रंट पे देखेंगे हम लोगों ने एक ट्रायंगल सेक्शन छोड़ा हुआ है, इसके बारे में मैं बताऊंगा मैं आपको बाद में। बाकी ग्लोबल कलर खाली एक ऊपर से हाईलाइट का फील दिया, एंड then आप, अ, फॉइलिंग देख सकते हो, थोड़ा अलग तरीके से फॉइलिंग कर रहे हैं हम लोग, उसको रैप नहीं कर रहे, उसको हम लोग वर्टिकली ही फोल्ड कर रहे हैं। तो आप कई बार हॉरिजॉन्टल, आप लोग ने मोस्टली देखा होगा कि हम लोग हॉरिजॉन्टली उसको फोल्ड करते हैं, यहाँ पे हम लोग वर्टिकली होल्ड कर रहे हैं। तो ये भी आपको समझना पड़ेगा। This is how we go with the colour and I hope आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। सो ग्लोबल कलर में थोड़ा सा हम लोग ने, अगर मैं इसको बालियाज भी बोलूँ तो आप वो भी चल सकता है, लेकिन इसमें ज़्यादा मैंने ग्लोबल को ऐड किया है। थोड़ा सा आइडिया बालियाज से ले लिया, थोड़ा सा आइडिया हम लोगों ने ग्लोबल से लिया, तो उसका मिक्सचर कर दिया टेक्निकली। और यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया, सिर्फ और सिर्फ मेन रीज़न ये है कि इनके बालों को मुझे ज़्यादा दिखाना है। I just wanted कि इनके बाल थोड़े ज़्यादा नज़र आए, that's it. तो आपके पास कोई क्लाइंट आता है तो आपको ये समझना पड़ेगा। एक आपको हाईलाइट की तरह आपने एक बीच में दे दिया और बाकी का आपने ग्लोबल कर दिया नीचे नीचे। सो that looks amazing. देखते हैं अब रिजल्ट देख करके बताइएगा, कमेंट बॉक्स पे डालिएगा कि आपको ये कैसा लगा। बाकी Wella colours are very good, आप लोग वेला कलर्स यूज़ कर सकते हो बिल्कुल। और कभी भी, जैसे हमेशा बोलता हूँ, आप कभी भी कलर के साथ काम करते हो तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आगे से शुरू करना है। कभी भी कलर के साथ काम करो, ये ना लिख लो आप लोग अपने पास दिमाग में लिख लो। ब्लॉन्डर से काम करो, you have to start from the back, हाँ, नए एरिया से काम शुरू करना है। लेकिन अगर आप कलर से काम शुरू करते हो तो you need to work from the front, उससे आपका रिजल्ट अच्छा आता है। इवन कि रूट टचअप करते हो तब भी आगे से ही शुरू करो आप। आप ग्लोबल कलर करते हो, कलर के साथ काम कर रहे हो, आगे से शुरू करो। ब्लॉन्डर के साथ काम कर रहे हो, नेप एरिया से शुरू करो, which is very very important. तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, हम लोग एक सेक्शन हम लोग ट्वेल्व की सीरीज़ का हाई लिफ्टेड कलर ले रहे हैं, दूसरा कलर हम लोग ने जो सेवन नंबर लिया है फोर्टी वॉल्यूम से मिक्स किया है, तो एक वो ले रहे हैं। फॉइल साथ साथ लगाते जा रहे हैं और फॉइल के साथ साथ हम लोग एक ट्वेल्व की सीरीज़ का जिसमें हम लोग ने स्ट्रोक डबल थ्री गोल्ड का रिफ्लेक्शन है, zero stroke double three is a gold reflection. Gold reflection हमारे इंडियन स्किन टोन में बहुत अच्छा लगता है, ये भी लिख लो आप। हमारा इंडियन जो स्किन टोन है ना, स्किन का टोन की बात कर रहा हूं मैं, वो है वार्म। तो वार्म के ऊपर गोल्ड बहुत अच्छा लगता है। और हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ना वार्मथ को निकाल देते हैं और हम लोग ना न्यूट्रलाइज करने में लगे रहते हैं। बहुत हर किसी के ऊपर बहुत अच्छा नहीं लगता। ओके, सो अभी आप लोग देख सकते हैं, अभी हम लोग यहाँ पे सॉफ्ट ब्लॉन्डर यूज कर रहे हैं, वो भी वेला का है। और यहाँ पे हम लोग मिक्स कर रहे हैं इसको, यहाँ पे हम लोग सॉफ्ट ब्लॉन्डर को मिक्स कर रहे हैं ट्वेंटी वॉल्यूम से और उसका रेशियो है one is to one and half. लिखो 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 लिखो, सॉफ्ट ब्लॉन्डर का मिक्सिंग रेशियो है one is to one and half, twenty volume से ले रहे हैं। पूरी एप्लीकेशन हो चुकी है। आगे का जो ट्रायंगल सेक्शन लिया है उसके ऊपर लगा रहा हूं मैं। क्यों लगा रहा हूं कि मुझे ना इनका अभी देखो सारे हाईलाइटिंग का फील आएगा, लेकिन इनका फ्रंट पे ना मुझे ऐसा लग चाहिए कि बहुत ज्यादा कलर लगे फ्रंट पे, तो इसलिए जो, जो फ्रिंज एरिया है उसका पूरा प्री लाइटनिंग कर दिया ताकि वो थोड़ा सा उठा हुआ नजर आए, वो थोड़ा लाइट नजर आए। और आप, आप लोग देखेंगे 100% कि इनके बाल ना बहुत ज़्यादा कमाल के लगने वाले हैं। तो सबसे पहले जब वॉश करेंगे, हम लोगों ने यहाँ पे क्लाइंट को बिठा के रखा है around 25 minutes after the last section, जो हमारा सॉफ्ट ब्लॉन्डर था उसको हमने 25 मिनट्स रखा। फाइन बाल हैं इसलिए आप लोग देख सकते हो कि जो लेवल है वो हमारा, अगर मैं नंबर की बात करूं तो 8 नंबर तक पहुंच चुका है हमारे बाल, 8 और 9 के बीच में है। तो अभी यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखना है, एक एक फॉइल खोलना है हमने। वॉश बहुत जरूरी है। क्या होता है जब आप कलर करते हो, मल्टी कलर्स, 2 कलर्स 3 कलर्स करते हो, तो एक एक सेक्शन के ऊपर आपको इसी तरीके से पानी डालना है। हाँ, आप लोग देख रहे हो शावर से पानी डाल रहे हैं एक एक सेक्शन को, उसके बाद इमल्सीफाई करें ताकि कलर जो है इमल्सीफाई हो जाए। देखिए आप किसी की भी वीडियोस देखते हो ना, कोई भी वॉश के ऊपर इतना फोकस नहीं करता, जबकि मैं आपको एक चीज बता रहा हूं, कलर करने के बाद में वॉश बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका वॉश ठीक नहीं है तो आपने कितने भी अच्छे कलर्स किए सब मिक्स हो जाएंगे। बहुत जरूरी है, लिखो इसको, बिल्कुल दिमाग में लिखो, समझो। आपने कभी भी मल्टी कलर्स किए हैं, कलर 2 कलर किए हैं, 3 कलर किए हैं, इसी तरीके से एक एक फॉइल खोलना है आपको, उसके ऊपर पानी डालना है। फॉइल खोलने के बाद, पानी डालने के बाद में उसको इमल्सीफाई करना है, इमल्सीफाई करने के बाद फिर पानी डालना है। This is how you have to, ताकि दो कलर्स मिक्स ना हो आपस में, प्रॉपरली निकलना चाहिए, which is very very important. Colour के बाद में जब आपने कलर कर लिया, ये भी लिखो, हमेशा कलर प्रोटेक्शन शैम्पू और मास्क यूज करो। Always understand this, colour protection shampoo and mask. Okay, so I hope यहां तक भी आपको समझ में आया होगा। कलर जैसे मैंने आप लोगों को बताया, हमारी जो मॉडल है उनका जो स्किन टोन है वो है वार्म, तो इसलिए हम लोगों ने उसके अंदर स्ट्रोक जीरो स्ट्रोक डबल थ्री डाला, और जीरो स्ट्रोक डबल थ्री का जो रेशियो लिया हम लोगों ने वो 2 ग्राम्स का, मतलब पूरी ट्यूब, ट्यूब में 2 ग्राम्स। अगर मैं आधी ट्यूब लेता, 30 ग्राम्स लेता तो 1 gram. Okay, so this is how we have decided. तो पूरी ट्यूब में 2 ग्राम्स। मैजिक 11 इनका एक वेला वालों का है, अगर आप बोलेंगे तो उसके ऊपर भी एक वीडियो बना करके आपको जरूर बताऊंगा। आप लोग बिल्कुल डालो, कमेंट बॉक्स पे डालो आप लोग को आगे आगे क्या क्या देखना है। ओके, यहाँ पे अभी ना बहुत सारे आप लोगों के लिए मेकओवर्स कर रहे हैं हम लोग, बहुत सारे, और घर बैठे बैठे सिखाने वाला हूं आप लोगों को। बाकी आप लोग जैसे ये देख रहे हो, ये छोटे छोटे की पॉइंट्स ना मैं आजकल खुद आकर के मिलता हूं, मैं और हमारी टीम आकर के मिलती है। मैं डेली आप लोगों से मिलने आ रहा हूं 6 बजे से 7 बजे तक, 6 टू 7। ये किससे मिलने आ रहा हूं? जिन्होंने हमारा एक साल का कोर्स ज्वाइन किया हुआ है। एक साल का 2000 रुपए का कोर्स है, 2000 रुपीज का एक साल का पूरा सिलेबस है, ए टू जेड पूरा सिलेबस है। एक साल मिलता हूं मैं आपसे, मंडे टू फ्राइडे आता हूं, जूम पे आता हूं, जूम आईडी आपको मिलेगी। सारे ये तो वीडियोस आप लोगों को यूट्यूब पे दिख रहे हैं ना, हम लोग आपको हमारी अकेडमी की वीडियोस देने वाले हैं इंस्टाग्राम पे।
पूरा फुल सिलेबस है। आप लोग को अगर पता करना है ना तो आप double nine two zero five three seven three four three पे आप व्हाट्सएप करो और उस पर बोलो कि मुझे एक साल वाले कोर्स की डिटेल्स भेज दीजिए। कोई अकेडमी आपको इतना बड़ा कोर्स नहीं देगी। ये छोटे छोटे की पॉइंट्स जो मैं आपको दे रहा हूँ ना, आपका कलर का काम, आपका कैरेटीन, सिस्टीन, नैनोप्लास्टिया और भी जो अभी नए नए प्रोडक्ट्स आ रहे हैं वो जितने भी हैं ट्रीटमेंट्स, हेयर फॉल ट्रीटमेंट से लेकर के एवरीथिंग, मैं ना खुद आकर के बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, खुद आकर के बच्चों के क्वेश्चन के आंसर्स दे रहा हूँ। सैलून का काम ना आपका इतना बढ़ा दूंगा, इतना बढ़ा दूंगा, घर बैठे बैठे, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। सैलून स्टार्ट कर दिया, लेकिन अभी क्या कंफ्यूजन बहुत है, क्लाइंट्स आ रहे हैं, क्लाइंट्स के क्वेश्चंस बहुत हैं, अभी किससे पूछे कोई बताने वाला नहीं है। अकेडमी में जा रहे हैं तो हजारों लाखों रुपए आप लोग वहां पे दे रहे हो, उसके बावजूद भी आप अपना सैलून छोड़ के जाते हो, उसके बावजूद भी आप खुश नहीं होते। मैं ना खुद आता हूँ जूम पे, आप लोगों की प्रैक्टिस भी कराता हूँ, हाँ, सीजर्स होल्डिंग से लेके सेक्शन से लेकर के हर चीज़ के ऊपर बात करता हूँ मैं आप लोगों के, ईच एंड एवरीथिंग। सच बता रहा हूँ, ये जो कोर्स आप लोगों के लिए डेवलप किया है ना एक साल का, सिर्फ दो हज़ार रुपये का, हिसाब लगा लेना कि एक दिन का कितना चार्ज कर रहा हूँ, छोटा सा अमाउंट है। यहाँ पे देख रहे हो आप लोग, हम लोगों ने मैट्रिक्स का यूज़ किया है, शैम्पू और कंडीशनर मैट्रिक्स का। कलर हम लोगों ने वेला के यूज़ किया और शैम्पू हम लोगों ने यूज़ किया मैट्रिक्स का, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कलर प्रोटेक्शन होना चाहिए, बस इतना ध्यान रखो। Colour protection shampoo and colour protection mask, बस इतना ध्यान रखो, बाकी एब्सोल्युटली फाइन। ये छोटे छोटे बहुत सारे ना लोगों के दिमाग में मिथ है, बहुत सारे कंफ्यूजन्स हैं, बहुत सारे गलत कंसेप्शंस हैं, हैं? कुछ इधर से सुना, कुछ उधर से सुना, कुछ यूट्यूब से सुना, फिर ना माइंड बहुत कंफ्यूज हो जाता है, फिर किससे पूछें। मैं आता हूँ, लिख लो time, six to seven, six P M to seven P M आता हूँ। जूम आईडी आप लोगों को मिलेगी अगर आप हमारे एक साल वाला कोर्स ज्वाइन करते हो। जो भी आपके क्वेश्चंस हों, आपके क्लाइंट से लेकर के, काउंसलिंग से लेकर के, सैलून ग्रोथ से लेकर के, टीम हैंडलिंग से लेकर के, और भी कोई दिक्कत आती है आपको, बिल्कुल आंसर देता हूं। बाकी दिस इज द रिजल्ट. अभी हम लोग कर रहे हैं ड्राई। ये हो रहा है हमारा वर्सोवा अकेडमी से, मुंबई की अंधेरी की वर्सोवा अकेडमी से ये कलर आप लोगों को देखने को मिल रहा है। बाकी प्रॉपर ड्राई करेंगे इसको। और देखो इतने पतले बाल हो ना तो ज़्यादा ब्लो ड्राई के चक्कर में मत पड़ो, खाली फिंगर ब्लास्ट करो। देख रहे हो आप लोग कि कितना कमाल का लुक आ रहा है। थोड़ा सा इसमें आप देखोगे ब्राउन का लुक भी आएगा, थोड़ा सा इसमें गोल्ड का लुक आएगा। ये स्किन टोन में ना इतना कमाल का जाता है, इतना कमाल का लुक आता है कि आप लोग सोचेंगे मज़ा आ जाएगा। ये हमारी वर्सोवा अकेडमी है मुंबई की, अगर आप लोग को ज्वाइन करना तो आप यहाँ पे भी आ सकते हो। ये मेकओवर्स हमारे इस टाइम पे वर्सोवा अकेडमी से है। This is the final look, आप लोग देख सकते हैं। ग्लोबल है लेकिन थोड़ा थोड़ा हाईलाइट का फील भी आ रहा है, और ये थोड़ा सा मिक्स एंड मैच कर दिया ग्लोबल को, बालायाज को। और आगे की साइड में देख रहे हैं जो हम लोगों ने फ्रिंज एरिया के ऊपर जो कलर किया था हमारा, उसकी वजह से भी कितना फेस फ्रेम हो रहा है, पूरा ना पर्सनैलिटी चेंज हो गई है बिल्कुल। आप देख रहे हो यहाँ पे आप बिफोर भी देखो और आफ्टर भी देखो, पूरी पर्सनैलिटी चेंज है।
बहुत सारे आइडियाज़ देने के लिए आप लोगों को आने वाला हूँ, लाइफ चेंज करने वाला हूँ, सैलून का काम बढ़ाने वाला हूँ। आइएगा ज़रूर। Thank you so much for watching this. Love you all, take care, bye bye.